इस वीडियो में हम ANTHONY GIDDENS को डिस्कस करेंगे, जो कि हमारे NET JRF syllabus के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थिंकर हैं और उनसे हर बार दो या तीन क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। ANTHONY GIDDENS एक ब्रिटिश सोशियोलॉजिस्ट थे और एक पोस्ट मॉडर्निस्ट थिंकर थे। पोस्ट मॉडर्निस्ट थिंकर का मतलब होता है ऐसा थिंकर जो मॉडर्निटी को क्रिटिसाइज करे। जैसा कि हमें पता है कि शायद आप लोग पूरा वीडियो ना देखें या फिर थोड़ा देर वीडियो देखने के बाद आप स्किप कर दें वीडियो, तो उसके लिए कॉन्सेप्ट में डीप जाने से पहले उनके टर्म्स का ओवरव्यू एक बार देख लेते हैं कि कौन-कौन से टर्म्स उन्होंने यूज़ किए हैं अपने थियरीज में। उन्होंने थियरी ऑफ Structuration का बात किया है, जिसमें उन्होंने एजेंसी और स्ट्रक्चर का यूज़ किया है। एजेंसी में एजेंट्स आते हैं और स्ट्रक्चर को उन्होंने कॉन्स्ट्रेनिंग एंड एनेबलिंग बोला है। उन्होंने स्ट्रक्चर में रूल्स और रिसोर्सेज का भी डिस्कस किया है। उन्होंने सोशल सिस्टम की बात की है, जिसमें सोशल प्रैक्टिसेस भी आती हैं। सोशल सिस्टम को उन्होंने दो भाग में बांटा है, डिसएम्बेडिंग और री एम्बेडिंग। डिसएम्बेडिंग में दो पार्ट आते हैं, सिंबॉलिक टोकन्स और एक्सपर्ट सिस्टम। एक्सपर्ट सिस्टम से ही हमारा रिस्क बनता है और बाद में चल के वो मैन्युफैक्चर्ड रिस्क बनता है। एजेंट्स के एक्शन को डिस्क्राइब करने के लिए उन्होंने तीन टाइप की कॉन्शियसनेस का बात किया है। पहला है डिस्कर्सिव कॉन्शियसनेस, दूसरा है प्रैक्टिकल कॉन्शियसनेस और तीसरा है अनकॉन्शियसनेस। उन्होंने डबल हर्मेटिक्स का भी कॉन्सेप्ट दिया है और मॉडर्निटी के लिए उन्होंने Time-Space Distanciation का भी कॉन्सेप्ट दिया है। फिर हम डिस्कस करेंगे Giddens पैराडॉक्स और मॉडर्निटी एज ए जगरनॉट। फिर हम reflexivity का बात करेंगे, जिसमें दो टाइप की reflexivity होती है, पहला इंडिविजुअल और दूसरा है इंस्टीट्यूशनल। और उनका, उनके कुछ famous concepts like confluent love, plastic sexuality भी हम डिस्कस करेंगे। थ्री टाइप्स के रूल और रिसोर्सेज को उन्होंने बताया है। पहला है नॉर्मेटिव, दूसरा है एलोकेटिव एंड अथॉरिटेटिव, तीसरा है इंटरप्रिटेटिव। उन्होंने फोर टाइप के मॉडर्निटी के बेसिक इंस्टीट्यूशंस बताए हैं। नंबर वन पे आता है कैपिटलिज्म, नंबर टू पे आता है इंडस्ट्रियलिज्म, नंबर थ्री पे आता है सर्विलांस कैपेसिटीज, नंबर फोर पे आता है मिलिट्री पावर्स। उसके बाद इन्होंने three types of memory traces का बात किया है, जिसमें नंबर वन पे आता है डोमिनेशन, सेकंड नंबर पे आता है सिग्निफिकेंट और थर्ड नंबर पे आता है लेजिटिमेशन। उनके तीन फेमस कॉन्सेप्ट्स हैं, ब्रैकेटिंग एंजाइटी, ऑन्टोलॉजिकल सिक्योरिटी और इमोशनल इनोकुलेशन। ANTHONY GIDDENS का स्ट्रक्चर का डेफिनेशन है, structure is sum of rules and resources organized as properties of social system, it is both medium and outcome. इसमें इन्होंने रूल्स और रिसोर्सेज के बारे में बताया है, कैसे एक सोशल सिस्टम में स्ट्रक्चर एक मीडियम और आउटकम दोनों के लिए काम करता है, इसके बारे में डिस्कस किया है। उनकी एक और डेफिनेशन फेमस है ग्लोबलाइजेशन की, driving force behind globalization is the information revolution. कैसे इंफॉर्मेशन रिवॉल्यूशन से ग्लोबलाइजेशन बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं तीन चीज़ें क्लियर करना चाहता हूँ। पहला, अगर आपने वीडियो अभी तक देखा है तो Giddens से क्वेश्चन अगर ऊपर ऊपर से पूछे जाएंगे तो आप इजीली उन्हें कर लेंगे, बट अगर आपको Giddens के बारे में डीपली जानना है तो आपको वीडियो आगे देखना पड़ेगा। दूसरा नंबर है कि मैंने कलरफुल पेंसिल का यूज़ किया है क्योंकि कलरफुल चीज़ें हमें आसानी से मेमोराइज हो जाती हैं। तीसरा नंबर है, अगर आपने Giddens को यहाँ से पढ़ लिया है तो शायद 99% चांस है कि आपको Giddens को कहीं और से पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और लगभग आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप वीडियो पॉज करके अबाउट मी में मेरे बारे में जान सकते हैं। मैंने Giddens को आसान बनाने के लिए उनके करियर को चार पार्ट में डिवाइड कर दिया है। पहला है 1970 से 1975, जिसमें वो क्लासिकल thinkers का क्रिटिसिज्म करते हैं। सेकंड फेज है 1976 से 1989, जिसमें वो अपनी थियरी ऑफ स्ट्रक्चरेशन को समझाते हैं। थर्ड फेज है 1990 से 1993, जिसमें वो मॉडर्निटी को डिस्कस करते हैं। और फोर्थ फेज है 1993 बाद का, जिसमें वो पॉलिटिक्स और मॉडर्निटी को एक साथ जोड़ते हैं और क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं। जैसा आपने प्रीवियस ईयर पेपर में एनालाइज किया होगा कि thinkers के बुक नेम को क्रोनोलॉजी से लगाने के लिए बोल दिया जाता है और अक्सर हम उसमें गलतियां कर देते हैं, तो उसके लिए मैंने स्टोरी फॉर्म में इनकी बुक्स को डिस्कस किया है, जिसको आपको याद करने में बहुत आसानी होगा। जैसा हमने फर्स्ट पेज में डिस्कस किया कि वो क्लासिकल thinkers को क्रिटिक करते हैं, तो क्लासिकल thinkers को क्रिटिक करने के लिए उन्होंने चार बुक लिखी है। फर्स्ट नंबर पे आता है capitalism and modern social theory, जो 1971 में आई थी। सेकंड नंबर पे आता है class structure of advance society, जो कि 1973 में आई थी। थर्ड नंबर पे आता है contemporary critique of historical materialism, जो 1981 में आया था। फोर्थ नंबर पे आता है नेशन स्टेट एंड वायलेंस, जो कि 1985 में आता है। इसमें से दो टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं। पहला कि वो क्रोनोलॉजी लगाने के लिए दे देगा और सेकंड नंबर पे वो पूछ सकता है कि इनमें से किस बुक्स में Giddens ने क्लासिकल thinkers को क्रिटिसाइज किया है। सेकंड फेज था उनका थियरी ऑफ स्ट्रक्चरेशन का, जिसमें उन्होंने थियरी ऑफ स्ट्रक्चरेशन को तीन बुक में डिस्क्राइब किया है। फर्स्ट नंबर पे आता है new rules of sociological method, जो 1976 में आया था। सेकंड नंबर पे आता है central problems in social theory, जो 1979 में आया था। थर्ड नंबर पे आता है द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ सोसाइटी, जो 1984 में आया था। जैसा कि हमने डिस्कस किया कि उन्होंने थर्ड फेज में मॉडर्निटी को डिस्क्राइब किया है और मॉडर्निटी को डिस्क्राइब करने के लिए उन्होंने तीन बुक्स लिखी हैं। पहला है कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ मॉडर्निटी, जो 1990 में आई थी। सेकंड नंबर पे आता है मॉडर्निटी एंड सेल्फ आइडेंटिटी, जो 1991 में आया था। थर्ड नंबर पे आता है ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इंटीमेसी, जो 1992 में आया था। फोर्थ फेज में वो पॉलिटिक्स और मॉडर्निटी का बात करते हैं, तो उस पर उन्होंने चार बुक लिखी थी। फर्स्ट नंबर पे आता है beyond left and right 1994। Second number पे आता है the third way 1998। Third number पे आता है the runaway world 1999। Fourth number पे आता है over to you mister Brown 2007। Fifth number पे आता है पॉलिटिक्स ऑफ क्लाइमेट चेंज 2009। इस तरीके से आपको बहुत ईजिली Giddens की बुक याद हो जाएंगी और उनकी बुक का पीडीएफ मैंने अपने TELEGRAM Channel पे अपलोड भी कर दिया है, तो आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं थियरी ऑफ स्ट्रक्चरेशन को, जिसमें वो बोलते हैं स्ट्रक्चर और एजेंसी अस्तित्व में आते हैं और सोशल प्रैक्टिसेस के थ्रू वो Structuration Theory का निर्माण करते हैं। चूँकि इन्होंने Structuration Theory को समझाने के लिए दो टर्म्स स्ट्रक्चर और एजेंसी यूज किए थे, इसलिए इन्होंने इसको द एजेंसी स्ट्रक्चर ड्यूअलिज्म भी बोला है। एजेंसी फोकस करती है एक सेल्फ कॉन्शियस एक्टर पे जो एक्शन लेता है स्ट्रक्चर के निर्माण करने के लिए। और स्ट्रक्चर को इन्होंने लैंग्वेज से कंपेयर करके बताया है, जब कोई एक्टर एक्शन लेता है तो अनइंटेंशनली ये स्ट्रक्चर रिप्रोड्यूस होते हैं, ना कि जैसा कि फंक्शनलिस्ट बोलते हैं कि स्ट्रक्चर पहले से सोसाइटी में मौजूद होते हैं, बल्कि Giddens बोलते हैं कि स्ट्रक्चर लगातार एक्टर के एक्शन से रिप्रोड्यूस होते रहते हैं। इन्होंने स्ट्रक्चर को बोला है कॉन्स्ट्रेनिंग और एनेबलिंग। कॉन्स्ट्रेनिंग का मतलब होता है जब एजेंट्स रूल्स को फॉलो करते हैं तो उनके पास एक बाउंड क्राइटेरिया होता है कि इन इन रूल को ही आपको फॉलो करना है, इसलिए कॉन्स्ट्रेनिंग है। कॉन्स्ट्रेनिंग का मतलब होता है रोकना, बाधा करना, बाधित करना। तो एजेंट जब रूल्स को फॉलो करते हैं तो उनको एक स्पेसिफिक क्राइटेरिया में ही परफॉर्म करना पड़ता है, एक स्पेसिफिक रूल्स को ही फॉलो करना पड़ता है, इसलिए स्ट्रक्चर को इन्होंने कॉन्स्ट्रेनिंग बोला। जब एजेंट सोसाइटी में मौजूद रिसोर्सेज को यूज़ करते हैं तो इन्होंने स्ट्रक्चर को इनेबलिंग बोला है। फॉर एग्जांपल, जब हम किसी लैंग्वेज का यूज़ करके बातें करते हैं तो उसकी ग्रामर्स, उसके रूल्स हो जाते हैं जिसको हमको फॉलो करना ही करना है। तो मतलब हम लिमिटेड हो गए कि हाँ, हमें है का यूज़ करना है, था का यूज़ करना है, नहीं का यूज़ करना है, रहा है, रही का यूज़ करना है, तो ये रूल्स हो गए। बट जब हम बातें करते हैं तो रूल्स के साथ साथ हम कुछ नई नई चीज़ें भी क्रिएट करते रहते हैं, उसमें अपनी क्रिएटिविटी भी लाते हैं जिसको रिसोर्सेज बोलते हैं। इसका मतलब है कि रिसोर्सेज को लगातार यूज़ करने से नए स्ट्रक्चर का निर्माण होता है, इसीलिए इन्होंने स्ट्रक्चर को इनेबलिंग भी बोला है। इनेबलिंग का मतलब होता है छूट देना। Giddens ने सोशल सिस्टम को सिस्टम ऑफ इंटरेक्शन बोला है, जिसमें एक्टर एक स्ट्रक्चर के अंदर अपने एक्शन को परफॉर्म करता है। और एक्टर के एक्शन को इन्होंने तीन पार्ट में बांटा है। पहला है डिस्कर्सिव कॉन्शियसनेस। इसमें Giddens बोलते हैं कि जब एक्टर को ये पता होता है कि वो कोई काम क्यों कर रहा है और वो उन्हें अपने शब्दों में दूसरे को बताने में, दूसरे को व्यक्त करने में समर्थ होता है, तो इसे बोलते हैं डिस्कर्सिव कॉन्शियसनेस। सेकंड नंबर पे आता है प्रैक्टिकल कॉन्शियसनेस, जिसमें एक्टर्स को ये तो पता होता है कि वो कोई काम क्यों कर रहा है और कैसे कर रहा है, बट वो दूसरे को बताने में अक्षम होता है, वह दूसरे को बताने में सक्षम नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप NET JRF एग्जाम देते हैं तो आपने पढ़ाई करके JRF क्रैक कर लिया है, बट कोई अगर आपसे पूछे कि आपने कौन-कौन से बुक्स फॉलो किए, कौन-कौन से मटेरियल्स फॉलो किए, कौन-कौन से एमसीक्यूज लगाए, कौन-कौन से पीवाईक्यूज लगाए, कितने घंटे आप पढ़ते थे, अगर इसको आप बताने में समर्थ हैं तो ये हो जाएगा डिस्कर्सिव कॉन्शियसनेस। बट अगर आप इसे अपने वर्ड में बता नहीं पाते हैं तो ये हो जाएगा प्रैक्टिकल कॉन्शियसनेस। थर्ड नंबर पे आता है अनकॉन्शियसनेस, जिसमें हमें पता ही नहीं होता है कि हम कोई चीज़ क्यों कर रहे होते हैं और उसे अपने शब्द में बता भी नहीं पाते हैं। Giddens यूज़ करते हैं Time-Space Distanciation का। इसका मतलब है कि सोशल सिस्टम में अब टाइम और स्पेस का एक साथ रहने का कोई मतलब नहीं रह गया है। आज मैं किसी एक स्पेस मतलब किसी एक स्थान पर बैठ के वीडियो बना रहा हूँ, बट इसको पता नहीं कि आप कहाँ कहाँ से देखेंगे, तो इसका मतलब स्पेस का कोई रेलेवेंसी नहीं है और आप किस टाइम पे देखेंगे इसका भी कोई रेलेवेंसी नहीं है। तो इसलिए इन्होंने बोला कि टाइम और स्पेस में काफ़ी डिस्टेंस बन गया है। Giddens डिसएम्बेडिंग वर्ड का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है जब हम कोई लोकल चीज़ ग्लोबल लेवल पर ले आते हैं। ये मैकेम मेरिट के यूनिवर्सलाइजेशन कॉन्सेप्ट से काफ़ी सिमिलर है, जिसमें मैकेम मेरिट बोलती हैं कि लोकल कॉन्टेक्स्ट को हम ग्लोबल लेवल पर ले आते हैं और इस डिसएम्बेडिंग प्रोसेस को पूरा करने में Time-Space Distanciation हमारी मदद करता है। Giddens री एम्बेडिंग का भी बात करते हैं, जिसमें डिसएम्बेडिंग का अपोजिट हो जाता है, अर्थात ग्लोबल लेवल की चीज़ों को हम लोकल लेवल पे फॉलो करते हैं। फिर Giddens डिसएम्बेडिंग के दो पार्ट्स बताते हैं, सिंबॉलिक टोकन्स और एक्सपर्ट सिस्टम। जैसा कि हमने अभी पढ़ा कि लोकल चीज़ों को ग्लोबल लेवल पे ले जाना, तो उसके लिए दो चीज़ें काम आती हैं। पहला symbolic tokens, for example money हो गया, मीडिया हो गया, तो हम लोग मनी का यूज़ कहीं भी कर सकते हैं पूरे वर्ल्ड में। और सेकंड नंबर पे आता है एक्सपर्ट सिस्टम, लाइक डॉक्टर्स हो गए, साइंटिस्ट हो गए, वो पूरे वर्ल्ड में कहीं भी रहेंगे, वो हेल्पफुल रहेंगे। इसलिए Giddens ने डिसएम्बेडिंग में दो टर्म्स का यूज किया है। एक्सपर्ट सिस्टम को डिस्कस करते समय Giddens एक वर्ड ट्रस्ट का यूज किया था कि एक्सपर्ट्स के ऊपर हम बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करने लगते हैं, खासकर मॉडर्न वर्ल्ड में जब हम डॉक्टर्स या लॉयर्स या आर्किटेक्ट साइंटिस्ट के ऊपर ज़्यादा भरोसा करते हैं तो वहाँ पे एक रिस्क क्रिएट होता है कि हम गलत प्रैक्टिसेस को फॉलो करने लगे। Giddens मॉडर्निटी को जगरनॉट बोलते हैं। जगरनॉट का मतलब होता है एक रथ। तो Giddens बोलते हैं मॉडर्निटी एक ऐसा रथ है जिसको काबू में लाया नहीं जा सकता है और ये सबको कुचलती जा रही है। Giddens मॉडर्निटी को बताते वक्त reflexivity का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है वर्ल्ड ऑफ सेल्फ मॉनिटरिंग। इसका सिंपल वर्ड में मतलब होता है खुद से बातें करना और खुद में जो कमियां हैं उसको सुधार करना। तो मॉडर्निटी को डिस्क्राइब करते समय Giddens बोलते हैं कि हम अपने रिलेशनशिप को फॉर्ज करने के लिए भी reflexivity का यूज़ करते हैं। उसके बाद ये कॉन्फ्लुएंट लव का बात करते हैं। कॉन्फ्लुएंट लव का मतलब होता है more fluid and flexible relationship. इसमें भी कहीं ना कहीं reflexivity का यूज़ होता है। जब हम चीज़ों को खुद से एनालाइज करते हैं तो हमें बहुत सारी चीज़ें मालूम चलती हैं जो हमारी कमियां थी या फिर जिस चीज़ की हमको नीड है, तो वहाँ पे आता है कॉन्फ्लुएंट लव, जिससे हमें ये रियलाइज होता है कि हमारे रिलेशनशिप को ज़्यादा फ्लेक्सिबल होना चाहिए, बहुत ज़्यादा रिजिड नहीं होना चाहिए, जैसा कि ट्रेडिशनल सोसाइटी में होता है या फिर पैट्रियार्कल सोसाइटी में होता है या फिर अक्सर कंजर्वेटिव फैमिली में हम देखते हैं कि चीज़ों को बहुत ज़्यादा बांध के रखा जाता है, लड़कियों को बहुत ज़्यादा बांध के रखा जाता है, तो वो फ्लेक्सिबल रिलेशनशिप नहीं बना पाती हैं। एग्जाम्पल के लिए इंडिया में अरेंज मैरिज करवाए जाते हैं, तो इनमें लड़कियों के पास कोई राइट नहीं होता है कि वो अपना स्टैंड ले पाएँ, बता पाएँ कि मुझे यहाँ पे शादी करनी है या मुझे यहाँ पे शादी नहीं करनी है। उसके लिए Giddens बोलते हैं कि अब जो मॉडर्निटी आ रही है उससे लोग रिलेशनशिप के लिए फ्लेक्सिबल हो रहे हैं और उनको चूज़ करने की अथॉरिटी मिल रही है कि वो किसके साथ में रहें, क्यों रहें और कैसे रहें। इसी को आगे डिस्क्राइब करते हुए Giddens प्लास्टिक सेक्सुअलिटी का यूज़ करते हैं और बोलते हैं कि सेक्सुअल रिलेशनशिप अब केवल बच्चा पैदा करने के लिए नहीं रह गया है, अब हम सेक्सुअल रिलेशनशिप का यूज़ अपने फ़ायदे के लिए भी करते हैं जिससे कि हमको प्लेजर मिल पाए। और अब ये एक ओपन एंडेड हो गया है जिसमें आप बधे नहीं है कि अगर आपने किसी के साथ सेक्स कर लिया है तो उसके साथ आपको लाइफ टाइम रहना पड़ेगा। उसके बाद ANTHONY GIDDENS Giddens पैराडॉक्स का बात करते हैं जो कि क्लाइमेट डिबेट से रिलेटेड है। पैराडॉक्स का मतलब होता है द्वंद्व, जिसमें एक तरफ वो बोलते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती जा रही है, बट दूसरी तरफ वो बोलते हैं कि ऐसा होना कुछ हद तक ठीक भी है, क्योंकि जब तक ग्लोबल वार्मिंग इस हद तक नहीं बढ़ जाएगी कि उसको नॉर्मल इंसान अपने डे टू डे लाइफ में फील कर पाए, तब तक वो उसके लिए एक्शन नहीं लेगा और ना ही वो गवर्नमेंट से अपील करेगा कि आप उसके लिए एक्शन लें। सो तब तक ये पूरा वर्ल्ड ग्लोबल वार्मिंग को सीरियसली नहीं लेगा। बट एक समय ऐसा आएगा जब ग्लोबलाइजेशन को हम डे टू डे लाइफ में फील करने लगेंगे और गवर्नमेंट से डिमांड करेंगे कि उसके लिए वो एक्शन ले, वहाँ पे सारी पार्टी, चाहे वो लेफ्ट हो चाहे वो राइट की हो, वो एक हो जाएंगी और एक नया लॉ पास करेंगी जिससे हम ग्लोबल वार्मिंग को ईजिली कंट्रोल कर पाएंगे। इसीलिए इसको बोलते हैं Giddens पैराडॉक्स, जहाँ पे वो एक तरफ बोलते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती जा रही है, बट दूसरी तरफ वो बोलते हैं कि ये कुछ हद तक ठीक भी है और इससे लोगों में अवेयरनेस फैलेगी और लोग क्लाइमेट के लिए जागरूक होंगे। फिर Giddens डबल हर्मेन्यूटिक्स का बात करते हैं, जिसमें वो बोलते हैं दो टाइप के लोग होते हैं और दो टाइप की प्रैक्टिसेस लोग फॉलो करते हैं। पहला एक ले पर्सन, मतलब कि जो नॉर्मल इंसान, और दूसरे होते हैं सोशल साइंटिस्ट। चीज़ों को देखने का नज़रिया दोनों लोग का अलग अलग होता है। एक ले पर्सन किसी चीज़ को दूसरी तरीके से देखता है बट एक सोशल साइंटिस्ट किसी चीज़ को दूसरी तरीके से देखता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप किसी घर में जाते हैं जहाँ पे एक महिला है जो कि घर में काम भी करती है और वो जॉब भी करती है, तो जो एक नॉर्मल इंसान रहेगा वो बोलेगा हाँ ठीक है, वो अपने कर्तव्यों को अच्छे से निभा रही है। बट एक सोशियोलॉजिस्ट अगर वहाँ पे देखेगा तो वो बोलेगा उस महिला का डबल एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, उसको घर में भी काम करना पड़ रहा है, उसको बाहर भी काम करना पड़ रहा है, इसमें मेल की कोई हिस्सेदारी हो ही नहीं रही है। Giddens नेशन को बॉर्डर्ड पावर कंटेनर बोलते हैं और ये सेट एग्जाम में पूछा जा चुका है कि कौन नेशन को बॉर्डर्ड पावर कंटेनर बोलता है। Giddens ने रन अवे वर्ल्ड का कॉन्सेप्ट भी दिया था, जो कि उनकी मॉडर्निटी एज ए जगरनॉट से काफ़ी रिलेटेड है, जिसमें ये बोलते हैं कि चेंज इतना फास्ट हो रहा है कि हम उसको मैनेज नहीं कर पा रहे हैं और हमारे लिए वो चैलेंजेस प्रोड्यूस कर रहा है। फिर Giddens अपनी एक बुक Third Way में Third Way का बात करते हैं, जिसमें ना ही वो लेफ्ट को सपोर्ट करते हैं ना ही वो राइट को सपोर्ट करते हैं। इस तरीके से हमने Giddens के लगभग सारे कॉन्सेप्ट आज डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपको फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और इस पूरे वीडियो का पीडीएफ मैं अपने TELEGRAM Channel पर अपलोड कर दे रहा हूँ, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं।